गाजा में युद्ध की वजह से लेबनान का हिजबुल्लाह उत्तरी इजरायल की तबाही पर उतर आया है। हिजबुल्लाह हर एक सेकंड में उत्तरी इजरायल को अपने रॉकेट, ड्रोन और मिसाइलों से दहला रहा है। हिजबुल्लाह के प्रमुख हसन नसरल्लाह ने इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू को दो टूक कह दिया है कि अगर इजरायल लेबनान के भीतर घुसा तो वो वापस नहीं लौट पाएगा। लेकिन इसके बावजूद भी इजरायली सेना भी हिजबुल्लाह के लड़ाकों पर हवाई हमले कर रही है और इन हमलों में हिजबुल्लाह के कई टॉप कमांडर मारे जा चुके हैं। और इन हमलों के जवाब में हिजबुल्लाह ने एक बार फिर से इजरायल से लगे सीमावर्ती इलाकों में ताबड़तोड़ हमले किए हैं। हिजबुल्लाह ने idf के माउंट नेरिया बेस पर एक तरफा ड्रोन का एक जत्था फायर कर दिया, जिसने गोलानी ब्रिगेड के कमांड हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया है। सोशल मीडिया पर इस हमले का एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें दूर धुएं का एक गुबार आसमान छूता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद हिजबुल्लाह ने साहिल बटालियन के हेडक्वार्टर पर बेथ हिलेल बैरक में हमला किया है। हिजबुल्लाह ने यहां पर फलक रॉकेटों की झड़ी लगा दी और साथ ही इजरायल की अलमार्ज साइट पर हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने ताबड़तोड़ तरीके से बुरकन रॉकेट फायर कर दिए, जो सीधे अपने टारगेट्स पर जाकर लगे। हिजबुल्लाह का कहना है कि उसने रमीम बैरक्स पर भी एक बड़ा हमला किया है, जो गोलानी ब्रिगेड का एक अहम अड्डा रहा है। यहां पर हिजबुल्लाह ने भारी गोला बारूद से हमला किया, जो गोलानी ब्रिगेड के कमांड हेडक्वार्टर पर सीधा लगा है। और इस हमले के तुरंत बाद हिजबुल्लाह ने किरियत शमोना सेटलमेंट्स पर दर्जनों कत्यूशा रॉकेट फायर कर दिए। इस हमले का भी एक वीडियो सामने आया है, जिसमें भारी गोला बारूद हमले की गड़गड़ाहट सुनाई दे रही है और घना काला धुआं उठता नजर आ रहा है। और इस हमले के बाद शाम होते होते हिजबुल्लाह ने अल सेमैका साइट पर भी एक हमला कर दिया। हिजबुल्लाह का कहना है कि उसका ये हमला एकदम सीधा और सटीक रहा है, जिसमें इजरायली फौज को भारी नुकसान हुआ है। आपको बता दें कि रात को करीब 10:13 पर जब इजरायल के कुछ सैनिक अल असी साइट के भीतर की तरफ जा रहे थे, तभी हिजबुल्लाह ने एक बार फिर से उनके ऊपर रॉकेट हमला कर दिया, जो सीधे idf जवानों के ऊपर जा गिरे। हालांकि इजरायली सेना ने भी दक्षिणी लेबनान के शाकरा कस्बे में हिजबुल्लाह के लड़ाके सादिक अतिफ अतवी को मार गिराया है, जिसके बाद से ही हिजबुल्लाह काफी तमतमाया हुआ है।
लेकिन इन हमलों के बीच बड़ी बात यह है कि अब हिज़बुल्लाह ने अपने हमलों का दायरा बढ़ा दिया है और अब वो उन सेटलमेंट्स पर भी हमले कर रहा है जो अभी तक हिज़बुल्लाह के हमलों से सुरक्षित थे। हिज़बुल्लाह ने हरफेश के पास जुरैल सेटलमेंट को निशाना बनाया है, जहां पर हिज़बुल्लाह के हमलों से आग लग गई। हिज़बुल्लाह ने यहां पर दर्जनों कत्यूषा रॉकेट बरसाए, जिसमें एक परिवार घायल हुआ है। दरअसल हिज़बुल्लाह के प्रमुख नसरल्लाह ने ऐलान किया है कि अगर इजराइल लेबनानी नागरिकों पर कोई नया हमला करता है तो इजराइल पर भी उसी तरीके से हमला किया जाएगा। और यही वजह है कि उत्तरी इलाके में रहने वाले सेटलर्स कह रहे हैं कि वो इलाका अभी भी हजारों के लिए एक बुरा सपने जैसा है।